नमस्कार विद्यार्थियों, मैं बी एस राजावत Mission Gyan के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर CET के कोर्स में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं। दोस्तों, अपन बात कर रहे हैं बेरोजगारी के पार्ट तीन की, जिसमें मैं आपको बेरोजगारी की प्रकृति के बारे में बात करूंगा, बेरोजगारी के माप के स्तर के बारे में बात करूंगा, बेरोजगारी के आंकड़ों के बारे में बात करूंगा और वर्तमान समय में राजस्थान में न्यूनतम मजदूरी की दरें हैं उनके बारे में बात करूंगा। तो देखिएगा, अपन बात कर रहे हैं बेरोजगारी की प्रकृति। बेटा, बेरोजगारी की प्रकृति की अपन बात करें तो यहाँ एक बात तो ध्यान रखना, अगर पूछे कि भारत भारत में या राजस्थान में सर्वाधिक बेरोजगारी कौन सी है, तो भारत में पूछ ले या राजस्थान में पूछ ले तो सर्वाधिक बेरोजगारी हैं वो मेरे बच्चों हैं, वो हैं संरचनात्मक। सर्वाधिक बेरोजगारी पूछे तो सर्वाधिक बेरोजगारी कौन सी है? सर्वाधिक बेरोजगारी है संरचनात्मक है। और संरचनात्मक का दूसरा नाम क्या है? ढांचागत है, ढांचागत। तो अगर प्रश्न पूछा जाता है कि भारत या राजस्थान में सर्वाधिक बेरोजगारी कौन सी है, तो भारत या राजस्थान में सर्वाधिक बेरोजगारी संरचनात्मक है, ढांचागत बेरोजगारी है। और ये होती क्या है ये मैं आपको बता चुका हूँ। अगर किसी देश या किसी प्रदेश की सरकार के पास लोगों को रोजगार देने की पर्याप्त क्षमताएं नहीं हैं, यदि किसी देश की सरकार के पास लोगों को रोजगार देने की पर्याप्त क्षमताएं नहीं है, उसके पास में आधारभूत ढांचे का अभाव है, इसलिए वो रोजगार नहीं दे पा रही, उसको संरचनात्मक या ढांचागत बेरोजगारी कहा जाता है। तो पहली बात तो ये ध्यान रखना, भारत में पूछे राजस्थान में पूछे कि सबसे ज़्यादा बेरोजगारी कौन सी है, तो संरचनात्मक या ढांचागत है। फिर बेटा इसको शहरी और ग्रामीण क्षेत्र में बांट लेता है। शहरी क्षेत्र में पूछे, नगरीय क्षेत्रों में पूछे, शहरी कह दे या नगरीय क्षेत्र कह दे, तो शहरी या नगरीय क्षेत्रों में बेरोजगारी का जो सबसे ज़्यादा रूप देखने को मिलता है वो मिलता है शिक्षित व तकनीकी बेरोजगारी। शहरों में बेरोजगारी का सबसे ज़्यादा रूप शिक्षित और तकनीकी बेरोजगारी के रूप में मिलता है। और ग्रामीण क्षेत्रों में आप देखें तो ग्रामीण क्षेत्रों में बेरोजगारी का सबसे ज़्यादा रूप जो देखने को मिलता है, प्रचलित रूप है, वो है छिपी छिपी और मौसमी बेरोजगारी। तो देखिए, केवल ये पूछे कि भारत या राजस्थान में सर्वाधिक बेरोजगारी कौन सी है, तो हमारा उत्तर होगा संरचनात्मक या ढांचागत बेरोजगारी। केवल नगरीय क्षेत्रों की बात करें कि नगरीय क्षेत्रों में प्राय कौन सी बेरोजगारी पाई जाती है, तो नगरीय या शहरी क्षेत्रों में शिक्षित या तकनीकी बेरोजगारी देखने को मिलती है। और ग्रामीण क्षेत्रों में ज़्यादातर जो बेरोजगारी होती है वो छिपी या मौसमी बेरोजगारी होती है। एक बात तो हमारे को ये ध्यान में रखनी है। तो देखो, भारत में प्राय संरचनात्मक बेरोजगारी है, पहली बात। ग्रामीण क्षेत्रों में प्राय मौसमी और छिपी बेरोजगारी है। शहरी क्षेत्रों में तकनीक और शिक्षित बेरोजगारी ज़्यादा होती है। भारत में बेरोजगारी की दर है वो सात पॉइंट इक्यानवे प्रतिशत है। भारत में बेरोजगारी की दर लगभग आठ प्रतिशत है, जिसमें से शहरी क्षेत्रों में बेरोजगारी है वो सात पॉइंट तीस प्रतिशत है और ग्रामीण क्षेत्रों में सात पॉइंट अट्ठाईस प्रतिशत है। तो ध्यान रखें, खास करके ये डाटा तो आपसे नहीं पूछेगा क्योंकि डाटा वेरिएबल होते हैं तो पेपर सेटर भी इनसे बचता है। जनरली आपसे ये पूछेगा कि भारत में सर्वाधिक बेरोजगारी कौन सी है, तो भारत में सर्वाधिक बेरोजगारी वो संरचनात्मक है। शहरी क्षेत्रों में या नगरीय क्षेत्रों में पूछे कि ज़्यादातर बेरोजगारी कौन सी होती है, तो शहरी या नगरीय क्षेत्रों में सबसे ज़्यादा बेरोजगारी शिक्षित और तकनीकी होती है और ग्रामीण क्षेत्रों में ज़्यादातर बेरोजगारी जो मिलती है वो छिपी और मौसमी बेरोजगारी देखने को मिलती है। फिर बेटा बात कर रहे हैं अपन बेरोजगारी के माप के स्तर। तो देखो बेरोजगारी के माप के स्तर होते हैं तीन। बेरोजगारी के माप के स्तर होते हैं तीन। एक तो होता है C D S, C D S, एक होता है सी डब्ल्यू एस और एक होता है यू एस यूजुअल स्टेटस। पहले तो इन तीनों की फुल फॉर्म देखो। तीन स्तर बेरोजगारी के मापने के होते हैं। एक तो होता है C D S current daily status, एक तो होता है करंट डेली स्टेटस। इस पे जो बेरोजगारी मापी जाती है वो दैनिक आधार पे मापी जाती है, दैनिक दैनिक आधार पे बेरोजगारी का माप करते हैं। एक है बेटा वो C W S current weekly status, इसमें बेरोजगारी है साप्ताहिक हिसाब से मापी जाती है, पर वीक मापी जाती है। तीसरा होता है यूएस यूजुअल स्टेटस, इसको सामान्य स्तर कहते हैं और ये वार्षिक आधार पर मापी जाती है। तीन सौ पैंसठ दिनों को बेस बना करके इस इस प्रकार की बेरोजगारी का माप किया जाता है। सीडीएस पे जो बेरोजगारी मापी जाती है वो आ, दैनिक आधार पर मापी जाती है। सीडब्ल्यूएस पे बेरोजगारी है साप्ताहिक आधार पर मापी जाती है और यूएस पर बेरोजगारी देखें तो वार्षिक आधार पर मापी जाती है। दोस्तों देखिए सीडीएस पे जो बेरोजगारी की हम बात करें तो इसके माप का क्राइटेरिया क्या है। यदि किसी व्यक्ति को एक दिन में चार घंटे या इससे अधिक काम मिल जाए, यदि किसी व्यक्ति को एक दिन में चार घंटे या इससे अधिक काम मिल जाए उसको तो रोजगार सुधा में रखा जाता है। और यदि किसी व्यक्ति को एक दिन में चार घंटे से कम काम मिलता है उसकी गिनती बेरोजगारों में की जाती है। तो सीडीएस से दैनिक आधार पर बेरोजगारी मापते हैं।
अगर किसी व्यक्ति को एक दिन में चार घंटे या इससे अधिक काम मिला है उसकी गिनती रोजगार शुदा में होती है, और चार घंटे से कम काम मिला हो तो उसकी गिनती बेरोजगारों में की जाती है। दूसरा है चालू साप्ताहिक स्तर, करंट वीकली स्टेटस। इसके माप की अवधि है वो एक सप्ताह होती है। इसके माप की अवधि एक सप्ताह होती है। यदि किसी व्यक्ति को सप्ताह में एक दिन भी काम मिल जाए, यदि किसी व्यक्ति को सप्ताह में एक दिन भी काम मिल जाए तो उसकी गिनती रोजगार शुदा में की जाती है। और यदि पूरे सप्ताह खाली रहे, पूरे सप्ताह खाली रहे, पूरे सप्ताह घर पे बैठा रहे, उसकी गिनती बेरोजगारों में की जाती है। तीसरा यूएस, यूजुअल स्टेटस, जिसको सामान्य स्तर भी कहते हैं, इसके माप की अवधि एक वर्ष होती है। और ध्यान रखना, यदि किसी व्यक्ति को एक वर्ष में दो सौ तिहत्तर दिन, यदि किसी व्यक्ति को तीन सौ पैंसठ में से दो सौ तिहत्तर दिन इंटू आठ घंटे, दो सौ तिहत्तर दिन इंटू आठ घंटे या इससे अधिक काम मिला हो, उसकी गिनती तो रोजगार शुदा में की जाती है, और यदि इससे कम काम मिलता है तो उसकी गिनती बेरोजगारों में की जाती है। तो ध्यान रखना, बेरोजगारी के माप के स्तर कितने हो गए? तीन हो गए। ध्यान रखें, पहले बेरोजगारी के माप के स्तर, और ये 1973 में भगवती समिति के अनुसार ये क्राइटेरिया निर्धारित है। तो पहला इसमें चालू दैनिक स्तर, चालू दैनिक स्तर को कहते हैं बेटा C D S, current daily status. इसके माप की अवधि है वो दैनिक आधार पर है, दैनिक आधार पर आप इसको माप रहे हैं। पढ़ाया क्या है, इसके माप की अवधि दैनिक होती है। किसी व्यक्ति को एक दिन में चार घंटे या इससे अधिक काम मिल जाए तो उसकी गिनती रोजगार शुदा में की जाएगी, और यदि चार घंटे से कम काम मिला है या काम मिला ही नहीं है, उसकी गिनती बेरोजगारों में की जाती है। ये तो बेटा सीडीएस है, चालू दैनिक स्तर है। दूसरा इसका माप लें, वो है चालू साप्ताहिक स्तर, जिसको शॉर्ट में कहते हैं C W S, current weekly status, और इसमें बेरोजगारी वो साप्ताहिक आधार पर मापी जाती है, साप्ताहिक आधार पर। बेटा इसमें देखें, इसके माप की अवधि एक सप्ताह होती है। यदि किसी व्यक्ति को सप्ताह में एक दिन भी काम मिला है तो उसकी गिनती रोजगार शुदा में होगी, और यदि सप्ताह में एक दिन भी काम नहीं मिला हो, यानी पूरे सप्ताह बेकार रहा हो, तो उसकी गिनती बेरोजगारों में की जाती है। ये बेटा जी चालू साप्ताहिक स्तर है, सी डब्ल्यू एस है। तीसरा है सामान्य स्तर। सामान्य स्तर को कहते हैं यूएस, यूजुअल स्टेटस, और इससे जो बेरोजगारी है वो वार्षिक आधार पर मापी जाती है। वार्षिक आधार पर बेरोजगारी का माप वो किया जाता है। बेटा इसके माप की अवधि एक वर्ष होती है, यानी तीन सौ पैंसठ दिन, तीन सौ पैंसठ दिन।
यदि किसी व्यक्ति को एक वर्ष में दो सौ तिहत्तर दिन, यानी इन तीन सौ पैंसठ में से कितने दिन काम मिलना चाहिए, दो सौ तिहत्तर दिन इंटू आठ घंटे काम मिला हो तो उसकी गिनती रोजगार सुधा में की जाएगी, और इससे कम काम मिला हो तो उसकी गिनती बेरोजगारों में की जाएगी। बेटा जी ध्यान रखना, बेरोजगारी के माप के स्तर कितने हो गए हैं? बेरोजगारी के माप के स्तर हो गए तीन। मैंने बताया एक बार क्या हुआ, प्रश्न दिया गया कि निम्न में से कौन से बेरोजगारी के माप का स्तर नहीं है या बेरोजगारी के माप की विधि नहीं है। प्रश्न दे दिया निम्न में से बेरोजगारी के माप की विधि नहीं है, तो बेटा तीनों तो ये नाम दे दिया। प्रश्न दिया कि निम्न में से बेरोजगारी के माप की विधि नहीं है, प्रश्न पूछा हुआ है। पहला दे दिया चालू दैनिक स्तर, चालू दैनिक स्तर। दूसरा दे दिया चालू साप्ताहिक, चालू साप्ताहिक स्तर। तीसरा दे दिया सामान्य स्तर और चौथा दे दिया श्रम घंटा विधि। ये प्रश्न पूछा हुआ है। तो अब बेटा मैंने आपको बेरोजगारी के मापने के तीन स्तर पढ़ाए, चालू साप्ताहिक भी पढ़ाया है, चालू दैनिक भी पढ़ाया है, सामान्य स्तर भी पढ़ाया है। इसका मतलब श्रम घंटा विधि है वो बेरोजगारी के मापने की विधि नहीं है। श्रम घंटा विधि बेरोजगारी को मापने की विधि नहीं है। तो फिर किसकी विधि है? यानी श्रम घंटा विधि विधि तो है पर यह बेरोजगारी को मापने की विधि नहीं है। तो अब विचार कीजिए, श्रम घंटा विधि से किसको मापते हैं? श्रम घंटा विधि बेरोजगारी को मापने की विधि नहीं है, श्रम घंटा विधि है ये बेटा मजदूरी को मापने की विधि है। किसको? मजदूरी का माप है वो श्रम घंटा विधि से किया जाता है। आपको पता है, हमने आपने टेंथ क्लास में यह बातें पढ़ी थी, समय, काम और मजदूरी। तो बेटा <clears throat> मजदूरी का माप दो तरीके से होता है, एक तो होता है समय अनुसार और एक होता है कार्य अनुसार। एक तो होता है समय के अनुसार और एक होता है कार्य के अनुसार। मजदूरी दो प्रकार से होती है। जो ठेका प्रणाली होती है वो तो कार्य के अनुसार होती है, और प्रति घंटा, प्रतिदिन, प्रति माह, प्रति वर्ष ये जो मजदूरी दी जाती है वो किसके अनुसार होती है? समय के अनुसार होती है। तो श्रम घंटा विधि मजदूरी के मापने की समय अनुसार, समय अनुसार जो मजदूरी दी जाती है उसके मापने का एक मेथड है। तो ये प्रश्न है, ये पूछा गया है। फिर अपने बात करी लिए तीन प्रकार होते हैं। इन तीनों मेथड में से चालू दैनिक स्तर, चालू साप्ताहिक स्तर और सामान्य स्तर, इन तीनों में आप देखें तो बेरोजगारी का सबसे कम माप है वो तो बेटा जी आता है सामान्य स्तर पर, और सबसे ज़्यादा जो माप आता है वो आता है बेरोजगारी का सबसे कम माप बेटा जी ध्यान रखना सामान्य स्तर पर सामान्य स्तर पर आता है, और सबसे ज़्यादा जो माप आता है वो बेटा जी किस पे आता है, वो चालू दैनिक स्तर पे आता है। तो ये नोट करके मैं लिख देता हूं। देखो, बेरोजगारी का सर्वाधिक माप सीडीएस पर आता है। सीडीएस समझ जाओगे ना, करंट डेली स्टेटस, चालू दैनिक स्तर पर आता है, जबकि सबसे कम माप, सबसे कम माप यूएस यानी यूजुअल स्टेटस, सामान्य स्तर पर आता है। ध्यान रखें दोस्तों। दोस्तों बेरोजगारी है, इसमें अपने 12 प्रकार देखे, यहां भी नोट करके ध्यान रख लेना। इन 12 प्रकार में से एक तो जो संरचनात्मक बेरोजगारी है और दूसरी जो लाइलाज बेरोजगारी, लाइलाज लाइलाज बेरोजगारी है। ये दोनों प्रकार की जो बेरोजगारी है वो दीर्घकालीन होती है, दीर्घकालीन। ध्यान रखें बेटा जी, संरचनात्मक बेरोजगारी वो भी दीर्घकालीन होती है और लाइलाज बेरोजगारी है वो भी दीर्घकालीन होती है। बाकी जो बेरोजगारी के अन्य प्रकार बताए वो अल्पकालीन होती है, अस्थायी प्रवृत्ति की होती है। और ये ध्यान रखना, दीर्घकालीन जो बेरोजगारी है, चाहे वो संरचनात्मक हो चाहे लाइलाज हो, इसको मापने के लिए, इनका माप करने के लिए सामान्य स्तर का प्रयोग होता है, यूएस का प्रयोग होता है, सामान्य स्तर का प्रयोग होता है। बेटा वो प्रश्न पूछ ले कि लाइलाज बेरोजगारी का माप किस स्तर से किया जाता है, संरचनात्मक बेरोजगारी का माप किस स्तर पे किया जाता है, तो आपको तो इतना ध्यान रख लेना है, जहां भी दीर्घकालीन बेरोजगारी होगी तो दीर्घकालीन बेरोजगारी का माप करने के लिए बेटा जी सामान्य स्तर का प्रयोग किया जाता है, यूएस यूएस का प्रयोग किया जाता है। ये बात हमारे को ध्यान में रखनी है। तो बेरोजगारी के कितने प्रकार हो गए? बेरोजगारी के प्रकार, बेरोजगारी को मापने के तीन स्तर हो गए हैं। सामान्य स्तर हो गया है, चालू साप्ताहिक स्तर हो गया, चालू दैनिक स्तर हो गया है। ध्यान रखना, लाइलाज दीर्घकालीन बेरोजगारी है, इनको मापने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? दीर्घकालीन बेरोजगारी चाहे वो संरचनात्मक हो चाहे लाइलाज हो, उनको मापने के लिए सामान्य स्तर का प्रयोग किया जाता है और सामान्य स्तर वार्षिक आधार पर मापा जाता है। ये भी मैं आपको बता चुका हूँ कि तीन सौ पैंसठ दिन में से यदि किसी व्यक्ति को दो सौ तिहत्तर दिन इंटू आठ घंटे या इससे अधिक काम मिला है तो वो रोजगार है, और इससे कम काम मिला है तो वो क्या है, बेरोजगार है। अब अपन बात करते हैं देखो, नोट करके कुछ बातें लिखी हुई है। लाइलाज व संरचनात्मक बेरोजगारी दीर्घकालीन होती है, बिल्कुल सही बात लिखी है कि 12 प्रकार की बेरोजगारी हमने पढ़ी, इनमें से लाइलाज और संरचनात्मक हैं ये तो दीर्घकालीन प्रवृत्ति की होती हैं और बाकी जो हैं वो सारी अल्पकालीन प्रवृत्ति की होती है, अस्थायी नेचर की होती है। दूसरी बात, वर्तमान समय में बेरोजगारी उन्मूलन का सबसे महत्वपूर्ण कार्यक्रम मनरेगा है। आपको पता है नरेगा है जो 2 फरवरी 2006 को प्रारंभ किया गया था। इसका नाम 2 अक्टूबर 2009 से मनरेगा कर दिया गया है। ये हमारे सिलेबस में ये चीज़ें हैं, इनको अपन डिटेल से पढ़ेंगे। मनरेगा कर दिया गया है। तो वर्तमान समय में बेटो बेरोजगारी उन्मूलन का सबसे महत्वपूर्ण कार्यक्रम वो मनरेगा है, क्योंकि आपको पता है मनरेगा में एक वित्त वर्ष में परिवार के कम से कम एक वयस्क सदस्य को 100 दिन का रोजगार उपलब्ध करवाने की गारंटी का प्रावधान है, जिसको राजस्थान में तो 125 दिन कर दिया गया है। राजस्थान के बजट 2022-23 में अशोक गहलोत ने मनरेगा के अंतर्गत मिलने वाले कार्य दिवस हैं उनको 100 से बढ़ाकर 125 करने की घोषणा कर दी है। फिर है 12वीं पंचवर्षीय योजना में रोजगार के 5 करोड़ अवसर सृजित करने का लक्ष्य वो रखा गया था। 12वीं पंचवर्षीय योजना, 12वीं जो फाइव ईयर प्लान है, 12वीं फाइव ईयर प्लान जो 2012 से 2017 तक रहा है, इसमें रोजगार के 5 करोड़ अवसर है वो सृजित करने का टारगेट वो इसमें रखा गया। फिर बेरोजगारी का सर्वाधिक माप चालू दैनिक स्तर पर आता है, ये मैं आपको पहले ही बता चुका हूं कि सबसे ज़्यादा माप वो सीडीएस पे आता है और सबसे कम माप है वो यूएस पर आता है, सामान्य स्तर पर आता है। फिर देखिएगा 2022 में बेरोजगारी की सर्वाधिक दर वाला राज्य राजस्थान रहा है, ठीक है, राजस्थान रहा है। इसमें बेरोजगारी की दर 32.3% रही है, 32.3% रही है। और 2022 में बेरोजगारी की न्यूनतम दर वाला राज्य उड़ीसा रहा है, इसमें बेरोजगारी की दर लगभग 1% रही है। हालांकि हर 2 महीने में ये आंकड़े बदलते हैं, तो ये आंकड़े पेपर सेटर नहीं पूछेगा, क्योंकि जब पेपर बनाया और जब पेपर ऑर्गेनाइज हुआ तब तक इन आंकड़ों में बदलाव आ जाता है, क्योंकि आपको पता बेरोजगारी के आंकड़े हैं वो तो हर 2 महीने में डिलीवर किए जा रहे हैं अभी, तो ये एक कॉमन सी बात है, इनको इतना डीपली अपन को ध्यान नहीं देना है, क्योंकि हर 2 महीने में ये चेंज हो जाते हैं, तो पेपर सेटर ऐसे रिस्की प्रश्न आपको नहीं देगा। फिर अपन बात करें बेरोजगारी की सर्वाधिक दर वाले राज्य मार्च 2022 में, मार्च 2022 में जो आंकड़े जारी हुए हैं उसके अकॉर्डिंग ये आ, सूचना है। मार्च 2022 में जो बेरोजगारी के आंकड़े जारी किए गए उसमें पहला स्थान है वो राजस्थान राज्य का बताया गया और राजस्थान राज्य में बेरोजगारी की दर है वो 32.3 प्रतिशत बताई गई। नंबर दो पे हरियाणा, और हरियाणा में बेरोजगारी की दर है वो 31 प्रतिशत बताई गई। ये मार्च 2022 के आंकड़े, ये तो जरूर ध्यान दें। तीसरा झारखंड में बताया गया और झारखंड में बेरोजगारी वो 15 प्रतिशत बताई गई। नंबर चार बिहार, और बिहार में बेरोजगारी है वो 14 प्रतिशत बताई गई। फिर अपन बात करें बेरोजगारी की न्यूनतम दर वाले राज्य, तो बेरोजगारी की न्यूनतम दर वाले राज्य हैं मार्च 2022 के अनुसार ही सूचना है ये। नंबर एक उड़ीसा का बताया गया जो कि एक प्रतिशत, नंबर दो मेघालय का बताया गया एक पॉइंट चार प्रतिशत, नंबर तीन गुजरात का बताया गया दो पॉइंट पाँच प्रतिशत, नंबर चार उत्तर प्रदेश का बताया गया दो पॉइंट सात प्रतिशत। ये आंकड़े मार्च 2022 के अनुसार है। ध्यान रखना, मैंने ये बताया कि ये हर दो महीने में ये आंकड़े चेंज हो रहे हैं, तो पेपर सेटर इतना रिस्की प्रश्न आपको नहीं देगा। क्यों नहीं देगा? क्योंकि जब पेपर बना और जब आपका पेपर हुआ इस दौरान आंकड़ों में बदलाव आ जाता है, इसलिए पेपर सेटर इस प्रकार के क्वेश्चन से अपने आप को बचा के रखता है। फिर आप देखिएगा, बात है न्यूनतम मजदूरी की दर राजस्थान सरकार, ये आपको याद होनी चाहिए बेटा। ये तो ले लिए अपने श्रम के प्रकार। श्रम है ये चार प्रकार का होता है और वर्तमान समय में राजस्थान में जो न्यूनतम मजदूरी की दरें हैं वो क्या है, देखिएगा बेटा। रिसेंट में ये है 2021 वाली अभी रिसेंट में चल रही है। दोस्तों 2020 में राजस्थान में न्यूनतम मजदूरी की दर, देखिए पहले तो श्रम होता वो चार प्रकार का होता है, अकुशल, अर्धकुशल, कुशल और उच्च कुशल। तो पहले तो ये चारों प्रकार के श्रम क्या होते हैं इनको जाने। अकुशल श्रम क्या होता है, अर्धकुशल क्या होता है, कुशल क्या होता है और उच्च कुशल क्या होता है। बेटा अकुशल श्रम की मैं बात करूं, अकुशल श्रम की मैं बात करूं तो ऐसा काम जिसको करने के लिए किसी प्रकार के प्रशिक्षण की जरूरत नहीं होती, ऐसा काम जिसको हर कोई कर सकता है, जिसके लिए किसी प्रकार के तकनीक ज्ञान की ज़रूरत नहीं होती, किसी प्रकार के ट्रेनिंग की ज़रूरत नहीं होती, वो कौन सा श्रम कहलाता है? वो कहलाता है अकुशल श्रम। नंबर दो है अर्धकुशल श्रम। ऐसा काम जिसको हर कोई नहीं कर सकता, करने के लिए कुछ जानकारी चाहिए, हर कोई नहीं कर सकता, कुछ जानकारी चाहिए, कुछ ज्ञान चाहिए, वो आ, काम है अकुशल श्रेणी का होता है। तीसरा है कुशल, ऐसा काम जिसको करने के लिए पूरा ज्ञान चाहिए, जिसको करने के लिए पूरा ज्ञान चाहिए, ट्रेनिंग चाहिए, प्रशिक्षण चाहिए, ट्रेंड पर्सन चाहिए, वो कौन सा कहलाता है? कुशल श्रम। और ऐसा काम जिसको करने के लिए न केवल ज्ञान बल्कि अति विशिष्ट ज्ञान होना चाहिए, वो कौन सा कहलाता है? वो कहलाता है उच्च कुशल श्रम। तो बेटा श्रम के प्रकार आप देखें तो how many types of labour, that's four types. तो चार प्रकार का लेबर है वो होता है बेटा जी, एक तो होता है अकुशल, एक होता है अर्धकुशल, एक होता है कुशल और एक होता है उच्च कुशल। ऐसा काम जिसको करने के लिए किसी प्रकार की ट्रेनिंग की ज़रूरत नहीं है, किसी प्रकार के तकनीक ज्ञान की ज़रूरत नहीं है, हर कोई कर सकता वो अकुशल है। ऐसा काम जिसको करने के लिए कुछ ज्ञान की ज़रूरत है वो अर्धकुशल है। ऐसा काम जिसको करने के लिए पूरा ज्ञान चाहिए वो कुशल है। और ऐसा काम जिसको करने के लिए विशिष्ट ज्ञान चाहिए वो कौन सा कहलाता है? उच्च कुशल कहलाता है। ये न्यूनतम मजदूरी की तरह, न्यूनतम मजदूरी का मतलब कम से कम इतना वेतन तो मिलना ही चाहिए, इससे ज़्यादा चाहे लाखों में मिल रहा हो वो बात अलग है, कम से कम इतना वेतन तो इनको मिलना ही चाहिए। ये दैनिक है, ये जो वेतन है, ये मजदूरी की दरें हैं वो दैनिक हैं। किस आधार पर हैं? दैनिक आधार पर है। अब ये बेटा श्रम के जो चार प्रकार बताए हैं, एक उदाहरण के माध्यम से मैं आपको क्लियर कर दूं, ज़्यादा आसान रहेगा। मान लीजिए आप टीचर्स की तैयारी कर रहे हैं, आप लोग टीचर्स की तैयारी कर रहे हैं और आप टीचर्स बन करके सरकारी विद्यालयों में जाएंगे, तो बेटा वहां आप जाकर के झाड़ू लगाएंगे क्या? नहीं, आपका काम वहां झाड़ू लगाना नहीं है, आपका काम वहां आ, अपना विषय है वो विद्यार्थियों को पढ़ाना है। अब देखिए आप जिस स्कूल में जाओगे वहां बेटा स्वीपर भी होगा, वहां चतुर्थ श्रेणी कर्मचारी भी होगा, वहां अध्यापक के रूप में आप भी होंगे और वहां आपका हेड मास्टर भी होगा, प्रिंसिपल भी होगा, हेड मास्टर होगा। अब यहां चारों प्रकार का श्रम आ गया। वहां जो स्वीपर है वो किस प्रकार का काम कर रहा है? वो अकुशल काम कर रहा है, क्योंकि झाड़ू लगाने के लिए अमेरिका से ट्रेनिंग लेने की जरूरत नहीं है, वो अकुशल टाइप का काम कर रहा है, वो झाड़ू लगा रहा है। नंबर दो, वहाँ पे जो चतुर्थ श्रेणी कर्मचारी है वो अर्धकुशल है। क्यों? क्योंकि आ, उसको पता है, उसके उसको जानकारी है कि कौन सा पीरियड किस समय पे लगाना है, हाँ, पीरियड की घंटी कैसे लगाई जाती है, छुट्टी की घंटी कैसे लगाई जाती है, किस रजिस्टर को किस क्लासरूम में पहुंचाना है, ये जानकारी उसको होगी तभी तो वो ऐसा काम करेगा। तो वो कौन से श्रम में है? अर्धकुशल में है। अब आप हैं, आप किस प्रकार के श्रम में हैं? कुशल, क्योंकि आपने ट्रेनिंग ली है, आप बीएड करके बीएसटीसी करके विद्यालय में पढ़ाने जा रहे हैं, it means you are trained, you are trained for work, आप कार्य के लिए प्रशिक्षित हैं। तो आप जो श्रम करेंगे वो कौन सा कुशल है? आप आपके विषय का विषय ज्ञान रखते हैं, बच्चों को वो पढ़ाएंगे तो वो कौन सा कुशल श्रम होगा। और आपके ऊपर जो हेड मास्टर होगा वो कौन से श्रम में आएगा? वो बेटा जी उच्च कुशल में आएगा, क्योंकि वो आपसे काम करेगा भी और काम करवाएगा भी, खुद भी काम करेगा और आपसे काम करवाएगा भी, तो वो कौन सा है? वो उच्च कुशल है। ये क्राइटेरिया बताया है कि कुछ श्रम क्या होता है। ध्यान रखना 2020 में अकुशल श्रम है, इसकी मजदूरी थी दो सौ बावन रुपये, दो सौ बावन रुपये। अर्धकुशल की मजदूरी थी दो सौ चौंसठ रुपये, कुशल श्रम की मजदूरी थी दो सौ छिहत्तर रुपये और उच्च कुशल श्रम है इसकी मजदूरी थी दो सौ सॉरी तीन सौ छब्बीस रुपये। अब ध्यान रखना, अभी भी ये 2021 वाले डाटा ही चल रहे हैं। ध्यान रखना दोस्तों, 2021 में प्रत्येक स्तर पर मजदूरी है इसमें सात रुपए की वृद्धि की गई। प्रत्येक स्तर पर जो मजदूरी की दर है इसमें सात रुपए की वृद्धि की गई। वर्तमान समय में अकुशल श्रमिक हैं उनके लिए मजदूरी की दर दो सौ उनसठ रुपए है दैनिक। अर्धकुशल श्रमिकों के लिए मजदूरी की दर है वो दो सौ इकहत्तर रुपये दैनिक है। कुशल श्रमिकों के लिए मजदूरी की दर है दो सौ तिरासी रुपये दैनिक है और उच्च कुशल श्रमिकों के लिए मजदूरी की दर है वो बेटा जी तीन सौ तैंतीस रुपये दैनिक है। ध्यान रखना, ये 2021 वाले आंकड़े याद कर लेना आप तो। अगर पेपर सेटर 2020 का पूछता है तो हर स्तर पे सात रुपये घटा लेना, क्योंकि ध्यान रखना कितने रुपए बढ़ाएं, सात रुपये बढ़ाएं तो इसमें से सात रुपये घटाओगे तो बीस का आ जाएगा, इसमें से सात रुपये घटाओगे बीस का आ जाएगा, इसमें से सात रुपये घटाओगे बीस का आ जाएगा, इसमें से सात रुपये घटाओगे बीस का आ जाएगा। तो ये वर्तमान समय में राजस्थान सरकार में न्यूनतम मजदूरी की दरें हैं। और ध्यान रखना इस कितने प्रकार का श्रम है, चार प्रकार का श्रम है, अकुशल, अर्धकुशल, कुशल और उच्च कुशल। क्या होता है ये मैं आपको बता चुका हूँ। मजदूरी की दरें आपको याद रख लेनी है। आपको प्रबल संभावना रिसेंट पूछता है तो 2021 वाली याद रखनी है जो अभी यही चल रही है। और अगर दुर्भाग्य से 2020 का पूछता तो हर स्तर में से सात रुपये क्या कर देना, घटा देना, अपने आप 2020 की मजदूरी की दरें हैं वो आपके पास में आ जाएगी। तो देखिए आज की जो अपने क्लास ली है, अभी जो क्लास अपने लेक्चर तीन लिया है, इसमें बेटा मैंने मजदूरी की प्रकृति, सॉरी, मैंने आपको बेरोजगारी की प्रकृति बता दी है, मैंने बेरोजगारी को मापने की विधियां बता दी है, बेरोजगारी के आंकड़े बता दिए हैं। बेरोजगारी के आंकड़ों पे इतना ध्यान देने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये वेरिएबल है, दो हर दो महीने बदल रहे हैं। तीसरी बात, न्यूनतम मजदूरी की दरें हैं वो बता दी, न्यूनतम मजदूरी वाली दरें आपको ध्यान में रखनी चाहिए। दोस्त दोस्तों, जब बेरोजगारी की प्रकृति की बात मैंने की थी तो प्रकृति में तो ये बताया था कि आ, भारत में या राजस्थान में सबसे ज़्यादा बेरोजगारी वो संरचनात्मक या ढांचागत बेरोजगारी है। नगरीय क्षेत्रों के संबंध में पूछता है तो नगरीय क्षेत्रों में सबसे ज़्यादा है वो शिक्षित और तकनीकी बेरोजगारी है। ग्रामीण क्षेत्रों में आपसे पूछे तो ग्रामीण क्षेत्रों में मोस्टली छिपी और मौसमी बेरोजगारी है। फिर ये मैंने आपको बताया है, ध्यान रखना कि आ, बेरोजगारी के जो बारह प्रकार मैंने आपको बताए उनमें से संरचनात्मक और लाइलाज बेरोजगारी है वो तो दीर्घकालीन प्रवृत्ति की होती है और बाकी जो प्रकार है वो अल्पकालीन होते हैं, अस्थायी प्रवृत्ति की बेरोजगारी उसमें होती है। फिर बेटा बेरोजगारी के माप के तीन मेथड मैंने आपको पढ़ाए हैं, एक बार फिर से रिकॉल करवा दूं। सबसे पहला बताया सीडीएस, चालू दैनिक स्तर। चालू दैनिक स्तर पर बेरोजगारी है वो दैनिक आधार पर निकाली जाती है। उसका क्राइटेरिया क्या है? यदि किसी व्यक्ति को एक दिन में चार घंटे या इससे अधिक काम मिलता है तो वो रोजगार शुदा हैं और चार घंटे से कम काम मिलता है या काम नहीं मिलता है तो वो बेरोजगार है। दूसरा अपने बताया चालू साप्ताहिक स्तर C W S, current weekly status. Current weekly status है, इसके माप का क्राइटेरिया वो साप्ताहिक है। यदि किसी व्यक्ति को सप्ताह में एक दिन भी रोजगार मिल जाता है तो वो रोजगार शुदा है और पूरे सप्ताह बेकाम रहता है तो वो बेरोजगार है। तीसरा सामान्य स्तर बताया यूएस। यूएस से बेरोजगारी है वो वार्षिक आधार पर मापी जाती है। यदि किसी व्यक्ति को एक वर्ष में दो सौ तिहत्तर दिन इंटू आठ घंटे या इससे अधिक काम मिल रहा है तो वो रोजगार शुदा है और इससे कम काम मिल रहा है तो वो बेरोजगार है। फिर बेटा हमने ये बताया कि बेरोजगारी का सबसे ज़्यादा जो माप आता है वो चालू दैनिक स्तर पर आता है और सबसे कम माप आता है वो सामान्य स्तर पर आता है। फिर अपने बात की न्यूनतम मजदूरी की दरें, तो ध्यान रखना वर्तमान समय में राजस्थान में अकुशल श्रमिकों की मजदूरी की दर है दो सौ उनसठ रुपये दैनिक। अर्धकुशल हैं, अर्धकुशल श्रमिकों की जो न्यूनतम मजदूरी है वो है दो सौ इकहत्तर रुपये दैनिक। कुशल श्रमिक हैं उनकी न्यूनतम मजदूरी है दो सौ तिरासी रुपये दैनिक और उच्च कुशल श्रमिक हैं उनकी न्यूनतम मजदूरी है वो बेटा वो दो सौ सॉरी तीन सौ तैंतीस रुपये दैनिक। और यही हमारा जो बेरोजगारी वाला पार्ट है वो ख़त्म हो जाता है। अगले टॉपिक के साथ हम अगली क्लास में फिर से मिलेंगे। आज के लिए बहुत बहुत आशीर्वाद, शुभकामनाएं, थैंक्स।